बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel Mughal style cooking. आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार से क्रंची पकोड़े। उसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें सबसे पहले शामिल है हमारे पास 2 अदद कटी हुई प्याज, 2 कप बेसन, थोड़ा सा पालक, 2 टीस्पून नमक और टू टेस्ट, 2 टीस्पून ज़ीरा, 2 टेबलस्पून कुटी मिर्च, 2 टीस्पून हल्दी। उसके बाद हम एक बाउल लेंगे जिसमें सबसे पहले हम शामिल करेंगे बेसन। उसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे जो कि हमने लिए हैं और उसके बाद हम उसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर पेस्ट बना लेंगे। और इसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें। उसके बाद हम बेसन में सबसे पहले शामिल करेंगे प्याज, पालक। उसके बाद हम उसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ बैटर हमारे रेडी है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, तो इसमें मैं बैटर डालती जाऊंगी और पकोड़े रेडी करती जाऊंगी। और वीडियो देखने के साथ साथ ही आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको हमारी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी हम कौन सी बनाएं। और यहाँ हमारे पकोड़े फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसको निकाल लेंगे। और यहाँ हमारे मज़ेदार से पकोड़े तैयार हैं। आप अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। शुक्रिया।